हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू कॉंट स्टेडी, कॉंट स्टेडी में आपका एक बर्फेर स्वागत है, आज हम करने जा रहे हैं हमारे मैट्स के चेप्टर, एजीस का पार्ट टू, जिसके साथ हमारा एजीस चेप्टर भी है, कम्प्लेटली खतम हो जाएगा शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप लोग हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, इसके अलावा हम इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर भी एक्टिव हैं, ये रहे डिरेक्ट निंक्स आपकी स्क्रीन पर ये रहा कोशन, जिन बच्चों ने पहला पार्ट लगाया, उन बच्चों के लिए इस कोशन को सॉल कीजिए, उस कंसेप्ट के बेसिस पर जो आपने पहले पार्ट में पड़े हैं, और इसका आंसर जो है कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिए शुरू करते हैं आज के हमारे पहले कोशन के साथ, तो कोशन कहा रहा है कि प्रेजेंट एज जो है मदर और डॉर्ट की वो है 7 is to 1 की रेशो में, चार साल पहले वो थी 19 is to 1 की रेशो में और अब हमें बताना है कि 4 साल बाद मदर की एज क्या होगी, तो देखते हैं इस है इसमें एक नई चीज इंट्रोड्यूज हुए जिसकी वह से मैंने आपको यह कोशन स्पेशली दिखाया है ठीक है सबसे पहले हमने कोशन शुरू किया है उन सब चीजों के साथ जो हमें कोशन में अवेलेबल थी प्रेजन रेशो लिखी हमने मदरो डाटो की और पास्ट की रेशो लिखी 19 इस तो 1 अब हमें दिख रहे है कि 7 से 19 में 12 का इंक्रीज हो रहा है और 1 से 1 में कुछ इंक्रीज डिक्रीज नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे सबसे पहली चीज जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताई थी कि रेशो को बैलेंस करेंगे कैसे प्रेजन्टेज का गैप निकालेंगे पास्टेज का गैप निकालेंगे वो आज जाएगा प्रेजन्टेज का आजएगा 6 पास्टेज का आगया 18 अब हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि पास्टेज का जो 18 है वो प्रेजन के साथ मल्टिपला होगा और जो 6 है वो ऐसे ही पढ़ा था पर एक और चीज हम कर सकते हैं यह एक निया concept है इसमें क्या है जब आपके ऐसे दो number आ रहे हैं जो एक दूसरे के table में आते हैं तो हम उसको वहीं पे reduce कर लेते हैं जैसे 6, 3 is a 18 तो हम क्या करेंगे 6 को काटके 1 लिख देंगे 18 को काटके हम लिख देंगे 3 अब हमें क्या करना है हमें 3 multiply करना है present के साथ और 1 multiply करना है past के साथ पास के साथ 1 multiply करने वे तो उसकी ratio चेंज नहीं होगी पर present के साथ 3 multiply करने पे हमारी जो new ratio होगी present की वो आएगी कुछ ऐसी ठीक है present ratio होगी है हमारी 21 is to 3 past ratio होगी हमारी 19 is to 1 अब हमें पुरानी ratios को भूल ज case में भी daughter के case में भी अब हमारे कोशन जो है right direction में जा रहा है क्योंकि past जो है वो कम होना चाहिए present से ठीक है अब उन्होंने क्या का है हमारी ratios में तो हमारे two units का gap आ गया अब उन्होंने कोशन में कुछ value दी होगी जिससे हम compare कर सकेंगे तो क्या का है कोशन में लिखा हुए यहां पर four years ago यानि चार साल पहले ratio में हमारे पास चार साल की क्या value आ रही है दो unit तो हम इनको compare कर देंगे ठीक है दो unit की value आगी चार एक unit की value आगी दो अब उन्होंने पूछा है what will be the mother's age four years from now यानि आग से चार साल बाद ममी की age क्या होगी तो उसके लिए पहले हमें उसकी present age निकालने पड़ेगी present age क्या दिख रही है डिखरे है 21 unit दिखरे है मतर की अगर एक unit की value है दो away किस unit की वहले क्या होगी 42 और उनने पूचा है आज से चार साल बात क्या होगी 42 में 4 एड करेंगे तो मद किये जाएगी 46 चलते हैं हमारे second question पर second question कहा रहा है कि मीना जो है एक लड़की उसकी 10 सल पहले शादी हुई थी आज उसकी age जो है 7 by 5 टाइम है उस age के जिस age में उसकी marriage हुई थी यनि 10 सल पहले जो उसकी marriage हुई थी आज उसकी daughter भी है आज के time पर और उसकी age है 1 by 5 times मीना की present age के ठीक है अब उन्होंने पूछा है कि मीना की age की ratio ठीक है what is the ratio of मीना's age to her daughter age 5 after 5 years यानि कि 5 साल बात मीना की और उसकी daughter की ratio जो है age की ratio वो कितनी होगी हमने लिखा कि जो 7 by 5 हम में term दीगी थी मैंने आपको का था कि denominator ही एक ऐसी पार्ट होता है our उसको कोंसी वाली हेज देंगे यानि कि फाइव उनिट उसकी present age होगी यां फिर marriage की कि टाइम वपली होगी वह सब्सक्राइज की जोगी या उसकी मेरज के टाइम वली होगी और वसे बात है मेरेज उसके आज की एज है अब उन्हें क्या आख है कि उस एज में और आज की एज में दससल का डिफरेंस है क्योंकि दससल पहले शादी हुई थी और रेशो के हिसाब से जो हमने अज्यूम किये हूँ वह 7 उनिट और 5 उनिट उसके हिसाब से इन दोनों की उस time की और आज के time की एज का gap two unit का आ रहा है तो हम उस 10 को इस two unit two unit के साथ compare कर लेंगे two unit की वेल्यों आगी ten years,one unit की वेल्यों आगी five years अब मीना की एज अगर हम प्रेजरंट निकाल ले तो वो क्या आएगी seven into five,seven five is a thirty five आएगी next line कहते है कि उसकी तो प्रेजन एज वह उसकी मदर के वन बाइफ फाइव है ठीक है यानि कि अगर मीना की एज जो है थर्टी फाइव है तो टॉटर की एज क्या होगी 35 डिवाइड बाइब प्रेजन एज की बाद चल रही है अब कोशिन कह रहा है वाट इस तर रेशो ऑफ मीना जेज तो हर डॉटर जेज फाइज फाइव एज लेटर यानि आफ्टर फाइव एज ठीक है पांक साल आगे की बाद अगर मीना की एज थर्टी फाइव है तो पांक साल बाद क्या होगी फाटी और उसकी डॉटर की एज अगर साथ है तो पांक साल बाद क्या होगी बारा ठीक है तो रेशो क्या आजाएगी 10 इस टू 3 की जब हम इस रेशो को 40 इस टू 12 को शॉट करेगे तो यह रेशो आजएगी 10 इस टू 3 और यही है वो रेशो जो हमारा कोशिन डिमांड कर है नेक्स कोशन पर चलते हैं अब एक चीज़ देखे जब भी हमारा कोशन आएगा ना प्रड़क्ट ऑफ टू एजीज जब दो एजीज का प्रड़क्ट कहा होगा तो सीधी सीधी सी बात है इस कोशन में कॉड्रेटिक एक्वेशन बनेगी ही बनेगी ठीक है आप इस कोश कोशन को स्किप कर देना चलो देखते हैं कैसे करना है कोशन सरीता और गोरी की 320 है मल्टिप्लिकेशन की गई है उनकी जिसकी तो 320 आ रहे है एट यह फ्रॉम नौ आज से आठ साल बाद यानि फ्यूचर की बात की जारी सरीता जेज विल भी थ्री टाइम्स दा एज ऑफ गो लिए गोरी को जी मान लिया उनका पोड़क लिक दिया हमने 320 हब उनने बात की है 80 यह फ्रॉम नाव सबसे पहले तो जब आएगा 80 यह फ्रॉम नाव आप एस में आठ एड कर लोगे जी में आठ एड कर लोगे क्योंकि 80 दो दोनों में एड होंगे अब उनने क्या का है 80 के पाद उनकी एक ratio दीए जो है 3 is to 1 वो मैंने आपको ऐसे लिखके दिखा दी कि s plus 8 और g plus 8 जो है वो 3 is to 1 की ratio में है जब हम इसको cross multiply करेंगे तो यह बन जाएगा s plus 8 equals to 3g plus 24 अब हमने जो alphabet वाली टर्म्स है वो एक साइड ले लिए और numbers एक साइड ले लिए तो हमारे पास कुछ ऐसा आ गया s minus 3g equals to 16 अब आपके पास दो option है यहां तो आप पहली वाली equation में s की यह जी की कुछ भी value कर निकाल लो 320 के नीचे दूसरी टर्म को लेकर फॉर एक्जेंपल आपने अगर जी की value निकाल लिए है तो जी की value क्या होगी 320 by s यह तो आप वह कर लो यह तो आप यह वाली equation से किसी एक की value उपर वाली equation में डाल लो तो मैं prefer करूंगा कि आप नीचे वाली equation में से किसी एक की वाली उपर वाले में डालो क्योंकि वो रैसी प्रोकल में नहीं होगी आपका कोशन थोड़ा इजी हो जाएगा ठीक है तो हमने क्या किया एस को ले लिया 16 प्लस 3G ठीक है 3G दूसरे साइट चला गया तो वो 16 प्लस 3G हो गया और वो हमने सबसे उपर वाली एकोशन में पूट कर दिया तो हमारे पास कुछ ऐसी आगी एकोशन 16 प्लस 3G को हमने जी से ही मल्टिप्लाइग करने और हमारे उसको को 320 की एकोल कर देना है ये करने के बाद हमारे पास आएगी 3G स्क्वेर प्लस 16 जी माइनिस 320 इस इकोश टू जीरो मने आपको कोशन के स्टार्टिंग में बताया था ऐसे कोशन जब भी एज इसके प्रड़क्ट होगा तो वो कॉड्रेटिक एकोशन बनाएंगे ही बनाएं यह मेरे टॉपिक का हिस्सा नहीं है मैं बस आपको बता देता हूं कि फैक्टर जाया 24 और 20 तो रूट्स आएंगी उसकी 24 बाई 3 और माइनस 40 बाई 3 यह कैसे यह आई यह आपको विशाल सरही बताएंगे ठीक है 24 बाई 3 आगी और माइनस 40 बाई 3 आगी माइनस तो जो है व को डिवाइट कर देंगे तो हमरे पास सरिता की यह जाएगी सरिता की यह जागी हमरे पास 40 यह पर क्या हो उन्हें कोशन में सरिता की प्रेजेंट पूछी है नहीं उन्हें पूछा है कि वाट वस दे एज ऑफ सरिता विन गोरी वास बॉन अब स्पोस कीजिए आप आज 10 स साल पहले फ Tomato और आपकी पापा की आज जो भी प्रेजन्ट है हम उससे दस साल माइनस कर दें तो आपके पापा की वह जताएगी比較 भी ओप लिक्म्न है तो सरिता की अज़ो पहले की निकाल लिए जब गोरी पैदा हुई थी 40 एगर सरीता की present age है तो 40 में से हम 8 माइनिस कर दें के तो सरीता की age आगी 32 years जो की वो age थी जी साल गोरी पैदा हुई थी ठीक है चलते है next question पर इस question को पढ़ने में आपको लगेगा कि बहुत असान है पर इस question में बड़ी छोटी सी चीज है जो आपको ध्यान रखनी है अगर वो छोटी सी चीज आप ध्यान नहीं रखोगी आपका पूरा question ही पलट जाएगा ठीक है question क्या है my grandfather was eight times older than me 16 years ago he would be three times of my age eight years from now what is the new ratio of my age to that of my grandfather now present की बात कर रहे question पूछ रहे कि आज मेरे और grandfather के बीच में ratio क्या होगी ठीक है सबसे पहले हमने लिख लिया past में लिख लिया की भई one is to nine की ratio अब यह nine कैसे आया question में तो eight कहा हूँ है eight times older ठीक है तो यह nine कैसे आया अगर कोशन ध्यान से पढ़ोगे तो कोशन में कहा है my grandfather was eight times older than me than me का मतलब अगर आज मैं one unit हूँ मेरी एज अगर आज साल आज है एक साल तो मेरे जो grandfather है वो मुझसे आठ साल बड़े हैं बड़े का मतलब कि मेरी एज में eight साल एड होगा ठीक है ठीक है मैं उम्मीद करते हूँ आपको यह concept समझ आया अगर सिर्फ लिखा होता my grandfather is eight times the age of me eight times the age of me eight times older than me इन दोनों के difference समझे अगर लिखा होता eight times the age of me तो आप अपनी एज को one assume करते grandfather की एजाज़ती eight क्योंकि उन्हें कहा कि मेरी एज के eight times है पर उन्हें ने eight times नहीं कहा उन्हें कहा है eight times older than me ठीक है older than me में क्या होगा आप अपनी एज में वो eight add करोगे अगर younger than me होता आप अपनी एज में वो eight minus करते ठीक है मैं उम्मीद करते हूँ आपको यह तीन चीज़ों को differentiate करना आ गया eight times age of me eight times older than me eight times younger than me इन चीज़ों को differentiate करना अगर आपको आ गया है हम कोशन में अगे फर्दर चलते हैं ठीक है अब यह बात चल रही है कि भई 16 years ago 16 years ago आप किस से लोगे present से लोगे या future से लोगे और वेसी बात है अगर आप कह रहे हो 16 साल पहले की बात है तो आप आज से 16 साल पहले की बात कर रहे हो तो हम इसमें एक present भी introduce कर देंगे उसका कहीं use नहीं होगा उसका बस gap निकालने के लिए हमने रखा है तो क्या है गी पास्ट और present में 16 साल का difference है और 16 साल पहले grandfather और मेरे बीच ए 1-9 की ratio थी ठीक है future की बात करती है कि 8 साल आज से 8 साल बाद present और future में भी 8 साल का gap है और 1-3 आगी मेरी और grandfather की ratio ठीक है अब सब साल बता चुका हूं कैसे common बनाना है अब जब हम पूरा question को solve करेंगे तो हमारी past की ratio चेंज रही होगी वह 1-9 ही रहेगी हमारी future की ratio आजेगी new चो की होगी 4-12 1-3 के बजाए हो जाएगी वह 4-12 तो आप देख सकते हैं 1-4 में 3 का addition हो रही है 9-12 में 3 की addition हो रही है अब आप 16 और 8 उसको add कर देंगे तो पास्ट और future का gap आजाएगा तो पास्ट और future का gap क्या आजाएगा 24 years का 16 plus 8 24 years का अब question जो हमने ratios निकाल लिया उसके according तो पास्ट और future में 3 units का gap आ रहा है और असली में है 24 years का तो 3 units को हम 24 से compare करेंगे 1 unit की value आजेगी 8 year अब उन्हें पूछा what is दो option है ठीक है यहां तो आप past की age निकालो और इसमें 16 add कर दो यहां तो आप future की age निकालो और इससे 8 minus कर दो ठीक है मैं इस question को future की age निकालके 8 minus करके solve कर रहा हूं ठीक है तो future की age आगी बई 4 unit थी मेरी 12 unit थी grandfather की तो 4 में 8 add की हमने multiply किया तो मेरी age आगी 32 year वैसे ही grandfather की age है अब यह तो हम future निकाला है हमने अब हमें present निकालना तो हम 8 minus कर लेंगे मेरी age से 8 minus होगा 24 आएगा grandfather की age से 8 minus होगा 88 आएगा तो इसी की हमें ratio बतानी है तो 824 is to 88 आगी ratio जो को जिसको हम short करेंगे 8 से हम divide कर देंगे दोनों नमबर को तो हमारे पास ratio आजाएगी 4 is to 11 की य A और B की present ratio दी हुए है by 10 is to 13 और 8 is to 15 कौन सी ratio है? A की age आज से 10 साल पहले और B की age आज से 10 साल बाद समझे? अगर हम A की age को आज से 10 साल पहले 8 units दे रहे हैं तो B की age को आज से 10 साल बाद हमें 15 units देना होगा ठीक है? अब इन्होंने वही चीज पूछिए जो बचे हुए gap है यानि A की age 10 साल बाद और B की age 10 साल पहले इसकी ratio बतानी है क्या होगी? अब इस question को हम कैसे करेंगे? चलो देखते हैं इसमें भी तीन टाइम इवेंट्स आ रहे हैं past, present, future तो हमने वो लिखे present तो ठीक है भी सिदा सिदा दिये 10 इस टू 13 अब A की age 10 साल पहले यानि past और present के बीच 10 साल का gap है दस साल पहले A की age थी 8 unit उस 8 unit के according B की age आच्छे 10 साल बाद होनी चाए 15 unit वो चीज हमने भर दी अब ये question कैसे करना है? हम A और B की present present ही है एक term जो हमें अभी बराबर बराबर दी हुई है तो हम क्या करेंगे? A को 10X मान लेंगे, B को 13X मान लेंगे अच्छा A की age 10 साल पहले, यानि 10X मान लेंगे 10X और B की age 10 साल बाद, यानि 13X प्लस 10 ठीक है? और इनकी ratio हमें दी हुई है, 80 to 15 की ratio में ठीक है cross multiply किया 150X minus 150 is equal to 104X plus 80 हमारे पास 46X की value आगे 230, जिससे हमने X की value निकाल ली 5 तो 5 निकालने के बाद हम present age निकाल सकते हैं, यह जितने भी हमारी numbers हैं, जिनको हमने xx resume किया हुआ है, ठीक है? तो उसमें हम value डाल देंगे, अगर A की present age 10X थी, तो इसकी x की value पूट करने के बाद A की age के आ जाएगी 50, वैसी B की age के आ जाएगी 65 A की आगी 50, B की आगी 65, A की 10 सल पहले होगी 40, B की 10 सल बाद होगी 75 तो अगर हमें B की 10 सल पहले की निकालनी है हम 65 में से माइनिस कर सकते हैं 10 वैसी A की 10 सल बाद की निकालनी है तो हम 50 में 10 आड़ कर सकते हैं तो A की एज 10 सल बाद आगी 60 B की आगी 10 सल पहले 55 ठीक है तो इनकी रेशियो आगी 60 इस तो 55 वो जो की है 12 इस तो 11 यह सब हमने किया मुझे लगता है आपको यह चीज समझ आ गई होगी ठीक है पर यह जो कोशन है हमें इस मैथट से नहीं करना क्योंकि यह मैथड एफिशेंट जरूर है पर हम इसे लॉंग मैथड कंसीडर करेंगे इसे कैसे करने अब देखते हैं ठीक है अब मैं आपको ट्र जो हमें कोशन में दी थी अब आपने देखना है यह कोशन पे अप यह ट्रिक सिर्फ तब ही लगा सकते हो जब हमें जो एज का गैप है वह बराबर बराबर जैसे दस साल पहले की बात की है एज की एज की innovate थी वैसी दस साल बात की है बी की एज की पंद्र ती और और अब जो बचे होए gaps थे वो 10-10 साल के उनीकी ratio हमें बताने थी अगर हमें कोशन में 10-10 के बज़ाए पूछ लिए होता 5 या 7 तब हम ये trick apply नहीं कर सकते जो मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ ये trick सिर्फ तब ही apply होगी तो जब हमारे बचे होए gaps की ratio हमें जो एज है वो सेम होगी 10-10 साल ही दी होगी और हमें बचे होए जो gap से उनकी ratio पूछी होगी है सिरफ तब ही apply होगी कुछ नहीं करना है अपने trick में जब आपने देखा कि सारे age के gap बराबर हैं तो आपने individual-individual के जो एज का gap है वो निकालना जैसे एक पास्ट में था 8 तो present में है 10 कितने unit का increase हो रहा है दो unit का तो present और future में भी दो unit का increase होना चाहिए जब आप 10 में दो add करोंगे तो future की ratio जो value होगी वह होगी 12 unit वैसे ही हम देखेंगे बी को बी की अगर future में 15 और present में 13 तो present से future में कितने unit हो रहे हैं दो unit ठीक है वैसे ही हमारे past से present के बीच भी दो unit ही add on चाहिए अब किस नंबर में दो unit add करोगे तो आएगा 13 वह आप add करोगे 11 में तो 11 आ गया B का past ठीक है और इनकी ratio बूच हुए है तो 12 इस तो 11 आ गया करके इतना बड़ा solve करके भी 12 इस तो गया रही आया और यह शॉट टेट लगा के भी 12 इस तो गया रही आया और मैंने आपको बता दिये कि यह शॉट ट्रिक कहाँ apply होगी और कहाँ नहीं apply होगी ठीक है इसी के साथ हम आज का session end करते हैं और आपके एजिस के इतने भी concept हैं वो सारे cover हो चुके हैं और मैं चाहूंगा कि यह वाले concept करने से पहले आप अपने ratio proportion chapter के concept strong कर लीजिए उससे आपको इस chapter को असानी से पढ़ने में बहुत help मिल जाएगी ठीक है तो आप इस वीडियो को like कीजिए अगर आपको यह channel की videos समझ आ रही हैं आसान लग रही है तो आप हमारे channel को subscribe भी गीजिए और इसी के साथ हमारे जो आज की वीडियो है इसे अपने friends के साथ share भी गीजिए ठैंक यू